तो बच्चों जो आपका पेपर वन था उसके अंदर मैच द कॉलम किस तरह से आए थे जरा उनको समझते हैं, ठीक है। मैच द कॉलम पिछले साल के अगर कॉरस्पॉन्डिंग अगर बात करेंगे या इससे पहले जैसे मैच द कॉलम आते थे उनसे आसान कर दिए गए JEE Advanced 2024 के अंदर, क्योंकि जब एक से एक को ही मैच करना होता है तो प्रॉब्लम्स ईजी हो जाती हैं, ठीक है। पहले के टाइम में आप लोग के क्या होते थे, एक से दो ऑप्शन भी मैच हो जाते थे तो थोड़ा ज्यादा ट्रिकी होता था। लेट्स अंडरस्टैंड क्या बोला गया है यहाँ पर। इस सेक्शन के अंदर जो है देखते हैं यहाँ पर क्या चीज है, plus three and minus one negative marking है, तो आप कुछ गलत तुक्का न लगाएं यहाँ पे। आगे देखते हैं भाई प्रॉब्लम्स को कैसे सॉल्व करना है यहाँ पे। पहला प्रॉब्लम ये आपका जो है मैं आपको बता देता हूँ, क्लास इलेवेंथ से जो है ये प्रॉब्लम आई है आपकी। क्लास इलेवेंथ में आप जो थर्मोडायनेमिक्स पढ़ते हैं वहां से ये क्वेश्चन है, एंड मैं इसे जो है इजी कैटेगरी में ही आपके लिए कैटेगराइज करूंगा, ठीक है। पहले क्वेश्चन सॉल्व करने से पहले जो है मैं इसका आपको आंसर बता देता हूं कि क्या है यहाँ पर, ठीक है। तो आपने ये सारे ऑप्शंस अपने एग्जाम के अंदर देख लिए होंगे, ठीक है। एंड इसका जो करेक्ट आंसर है वो ऑप्शन बी है, ठीक है। B is the correct answer for this. देखते हैं करना कैसे है, ठीक है। प्रॉब्लम समझते हैं क्या बोला गया है, that one mole of a gas, monoatomic ideal gas, n is equals to one given data, monoatomic degree of freedom की जो वैल्यू है वो आपकी थ्री के बराबर हो जाएगी, ठीक है। Undergoes the cyclic process J K M, जो के J K L M J as shown in the PT diagram. Match the quantities mentioned in list one with their values in the list two and choose the correct options, ठीक है। गैस कांस्टेंट आपका आर है बोल रखा है। Work done in the complete cyclic process, इस कंप्लीट साइक्लिक प्रोसेस में वर्क क्या होगा, इसको तीन पार्ट, चार पार्ट में तोड़ लेते हैं, ठीक है सर। ये फर्स्ट सेकंड थर्ड फोर्थ, ठीक है, इन तीनों अलग-अलग प्रोसेस के, चारों अलग-अलग प्रोसेस के वर्क बता देते हैं सर। पहली चीज यहां पर जो है P इंटू डेल्टा वी आप बोल सकते हैं वर्क निकालने के लिए, तो यहां पर जो है, अच्छा ठीक है, अब देखो यहां पर जो है डायग्राम में जो है टेम्परेचर के कॉरस्पॉन्डिंग दे रखा है, तो आप देखिए कि work done in the process one ये क्या होगा, प्रोसेस जो है आपका आइसोबारिक प्रोसेस है, प्रेशर कांस्टेंट है, आप बोल सकते हैं एन आर डेल्टा टी के बराबर सर। एन की वैल्यू वन, आर की जो वैल्यू है गैस कांस्टेंट की रहेगी, T final minus T initial is two T naught. Guys very important thing, work done in three की जब मैं बात करूंगा तो अगेन जब एन आर डेल्टा टी बोलूंगा यहां पर तो एन की वैल्यू वन, आर डेल्टा टी उतना ही नेगेटिव में हो गया। तो भाई एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज बात, work done in one and three तो एक दूसरे को कैंसिल कर देंगे। अब देखते हैं वर्क डन इन टू कैसे दिया जाएगा। वर्क डन जो टू है आपका, ये आइसोथर्मल प्रोसेस है, टेम्परेचर कांस्टेंट है, तो आपको पता होना चाहिए सर इसके अंदर जो है N R T L N V final by V initial ऐसा लिखा जाता है। अगर वी नहीं है, प्रेशर है, तो प्रेशर उल्टा करके लिख दो इसके अंदर, ठीक है। तो मैं कह सकता हूं sir PV is equal to जो है एनआरटी ना। अगर मैं कहता हूं सर टेम्परेचर तो कांस्टेंट है तो PV is equal to constant, तो मैं जो है इसको लिख सकता हूं V final by V initial की जगह P initial divide by P final, उल्टा कर दिया प्रेशर में, ठीक है। अब देखो भाई यहां पर अपने को दिखाई दे रहा है sir work done in two is N one है आर, तो डाल दिया three R T naught L N P initial, P initial आपका पी नॉट है, फाइनल टू पी नॉट है, तो वो हो गया वन बाई टू। इसे लिखा जा सकता है minus three R T naught L N two. चलिए ये पता चल गया। वर्क डन इन थ्री की बात कर लेते हैं सर, थ्री सॉरी फोर की बात कर लेते हैं, ये तो इजी हो जाएगा सर, ठीक है। Sir same formula N R T, temperature T naught है तो ये आर टी नॉट हुआ, L N P initial by P final, तो ये टू हो गया। अगर मैं ऐड करके नेट वर्क निकालूंगा कि कितना टोटल वर्क हुआ है, तो आपको दिख रहा होगा that work done in all the process. Add करता हूं मैं तो one plus two plus three plus four, इसका जो रिजल्ट आपका निकल के आ रहा है वो निकल के आ रहा है minus two R T, minus two R T, अच्छा टी नॉट है, एल एन टू। क्या कोई ऐसा ऑप्शन था? क्या कोई ऐसा ऑप्शन था? Minus two R T L N two, P का फोर, पी का फोर, तो दो ऑप्शन एलिमिनेट हो गए, option one wrong, option D wrong, P का फोर दो में मैच कर गया है, ठीक है। क्यू चेक कर लेते हैं बेटा, क्यू चेक करते ही आपका आंसर आ जाएगा, देख लेते हैं। Change in the internal energy of the gas in the process J K, J से के में जो प्रोसेस है, जे से के, इसमें इंटरनल एनर्जी का कितना चेंज हुआ? आपको मालूम है इंटरनल एनर्जी डेल्टा यू का चेंज दिया जाता है एन सीवी डेल्टा टी से। सीवी की वैल्यू होती है एफ आर बाई टू, तो आपने बोला सर एन तो वन है, F R by two and delta T के बराबर, three R by two delta T J से के में टू टी नॉट के बराबर है। सर आपका answer three R T naught होना चाहिए, थ्री आर टी नॉट सेकंड का, थ्री आर टी नॉट कहीं दिख रहा है, सो क्यू का थ्री हो गया, क्यू का थ्री हो गया तो ये तो गलत हो गया। तो यार वैसे बहुत आसान सवाल हो जाता है अगर इस तरह से आप चेक करोगे तो, बट हम तो आपको सिखाने आए हैं तो दोनों ऑप्शन और भी देखेंगे यहाँ पे। Heat given to the gas in the process K L, K L process के अंदर कितनी हीट दी है, के से लेके एल प्रोसेस के अंदर, वर्क डन आपने निकाल रखा है, ठीक है। चेंज इन इंटरनल एनर्जी होगा क्या कुछ? इंटरनल एनर्जी में चेंज हो ही नहीं रहा, ठीक है, क्योंकि टेम्परेचर कांस्टेंट है, तो जितना वर्क है उतना ही हीट होगा। तो work done in the process two कितना लिखा है मैंने, minus three R T naught L N two, ठीक है। तो ये पूछा क्या था क्वेश्चन में, heat given to the gas, ठीक है, क्या आर का आंसर फाइव है, मिल गया, ठीक है। नेक्स्ट देख लो, change in the internal energy of the gas in the process M J, भाई एम जे कहां है, एम से जे, मजाक कर रहे हैं, टेम्परेचर कांस्टेंट तो जीरो होगा, तो उसका आंसर तो जीरो होना चाहिए, जीरो तो एस का जो है टू, एस टू मैच कर गया। तो that's why I am claiming this question as the easy question from the class eleven thermodynamics topic. आइए आगे बढ़ते हैं, फिफ्टीन क्वेश्चन जो है आपका एग्जाम का वो देखते हैं, ठीक है। देखो भाई ये क्वेश्चन क्या पूछा गया था, ज्यादा डिफिकल्ट नहीं था, इस तरह के क्वेश्चंस आप कैपेसिटर के क्लास में करते ही हैं, ठीक है। ऑप्शन, दो ऑप्शन तो बहुत ही ईजी थे, देखते हैं। Four identical thin square metal sheets S1, S2, S3, S4 each of the side A are kept parallel to each other, ऐसे रख दी हैं, with equal distance d between them as shown in the figure, और C की वैल्यू आपको दे रखी है, where epsilon is the permittivity of free space, match करनी है चीजें, ठीक है। Capacitance between S1 and S4 with S2 and S3 not connected, S2 and S3 को not connect कर रखा है और S1 and S4 के बीच में आपको कैपेसिटेंस पूछा है। तो आपको दिख रहा है एक दो तीन, तीन कैपेसिटर सीरीज में है, तीन कैपेसिटर सीरीज में है, तो आपका जो आंसर होगा इक्विवेलेंट का वो सी बाई थ्री हो जाएगा सीरीज के अंदर। तो भाई सी बाई थ्री किसी ऑप्शन में दे रखा है क्या? सी बाई थ्री, पी का थ्री, पी का थ्री, पी का थ्री जो है सिर्फ एक ही ऑप्शन गलत हुआ है, ठीक है। पहले मैं आपको सिखा रहा हूं, देखो डायरेक्ट आंसर नहीं बता रहा हूं, पहले पी का थ्री है तो ये मैच हो गया, और उन तीनों में क्यू का टू भी दे रखा है, देख लेते हैं, तो ये तो फिर जो है कोई फायदा ही नहीं हुआ, ठीक है। नेक्स्ट बोला गया है आपको यहां पर कि sir the capacitance between S one and S four with S two and S three shorted, ठीक है, S two and S three को शॉर्ट कर दिया। अगर मैंने शॉर्ट कर दिया है तो आपको दिख रहा है कि सर वो दोनों प्लेट जो है अब एक दूसरे से कनेक्टेड हो गई हैं, तो दो ही कैपेसिटर लगे हैं आपके सीरीज में, तो इसका इक्विवेलेंट सी बाई टू आ जाएगा। अगर सी बाई टू इक्विवेलेंट निकल के आ जाता है तो सर क्यू का टू, क्यू का टू, <laughs> ये तो फायदा ही नहीं हुआ यार, ठीक है, तो मैच कर ही रहा था। आइए आगे देखते हैं, अब है बढ़िया चीज यहां पर, ठीक है, आर जो है फोर, फोर और टू, ठीक है, अगर टू आ गया तो फाइनल आंसर आ ही जाएगा, देखते हैं। Capacitance between S one and S three with S two shorted to S four, ठीक है, एस टू को शॉर्ट करना है एस फोर से और S one and S three के बीच में कैपेसिटेंस निकालना है, इनके बीच में निकालना है, और जो शॉर्ट करना है यहां पर वो करना है टू और टू और फोर को, ठीक है, टू एंड फोर को शॉर्ट करना है। तो भाई इसको रीअरेंज करके डायग्राम कैसे बना सकते हो आप? आप बोलोगे सर पहली चीज ये प्लेट आपकी एक एस वन हुई, एस वन एक प्लेट है आपकी, दूसरी प्लेट जो है आपकी एस टू की हुई यहां पे, ठीक है। अब एस टू और एस फोर आपस में कनेक्टेड है, ठीक है, तो एस टू और एस फोर एक कैपेसिटर ये और एस टू और एस फोर आपस में कनेक्टेड हैं और एस थ्री पे आपका एग्जिट है, ठीक है, थोड़ा समझने वाली बात है भाई। एस थ्री और एस फोर भी एक कैपेसिटर बने, तो इस केस में क्या हुआ, एस टू और एस फोर को जोड़ दिया, ये एस फोर था, और एस थ्री पे जो है आपने पूछा सर ये एस थ्री था, तो देखो मुझे एक कैपेसिटर दिख रहा है S1 S2 के बीच में, तो मैं इसे टिक करता हुआ चलता हूं। टिक करता हुआ कैसे चलता हूं देखना है यहाँ पे, क्या मैंने यूटिलाइज कर लिया है क्या इसे? S1 and S2 वाला यूटिलाइज कर लिया है। क्या मैंने S2 and S3 वाला यूटिलाइज किया? नहीं किया, नहीं किया अभी। देखो भाई S2, S3 और S4 वाला कर लिया, ये कर लिया, ये पेंडिंग रह गया ना, ये वाला पेंडिंग रह गया। S2 और S3 के बीच में एक कैपेसिटर लगा दूंगा तो काम निपट जाएगा। S2 and S3 के बीच में कैसे कैपेसिटर लगेगा? देखो ये S2 जो है और ये S3 जो है ये ऐसे ही है, एक और कैपेसिटर लग गया। अब देखो इससे क्या होगा, ये दो कैपेसिटर पैरेलल में तो ये 2C हो जाएगा, 2C और C सीरीज में, तो 2C into C divide by 2C plus C, तो that will be 2C by three. 2C by three answer होना चाहिए इसका। 2C by three R का 4 ऑप्शन, तो जैसा मुझे लग रहा था अभी तक भी एलिमिनेशन कंप्लीट नहीं हुआ है। अब डिपेंड करता है लास्ट वाले की चॉइस पे सिर्फ, ठीक है। लास्ट वाला देखो, capacitance between S1 and S2 with S3 shorted to S1। ओहो, डबल शॉर्टिंग करी है यहां पर, ठीक है, देखते हैं। अब आपको बोला है यहां पर कि किन दो के बीच में निकालना है, S1 and S2 के बीच में, तो जिनको निकालना है पहले उन्हें मार्क कर लो सर। S1 and S2 के बीच में निकालना है सर, ठीक है। एंड शॉर्ट किसे किया है यहां पर देखना भाई, शॉर्टिंग की जो है टेक्निक वो समझना। S3 to S1 and S2 to S4, odd वाले एक साथ, इवन वाले एक साथ, ऑड वाले एक साथ, इसको इससे शॉर्ट कराना है, एंड इवन वाले एक साथ, इसको इससे शॉर्ट कराना है। देखते हैं भैया कैसे कर सकते हैं। आपने बोला सर इसको रीअरेंज करके ड्रॉ करते हैं, S1 ये साइड है और दूसरी साइड पे जो S2 है ये S2 है। S1 and S2 के बीच में एक कैपेसिटर प्लेट तो लगी हुई मुझे दिख गई है, ठीक है सर, ये काम आपने यूज कर लिया है। अब S2 और S3 के बीच में यूज करना है, S2 and S3, ठीक है यार करते हैं कुछ ना कुछ। तो बोलते हैं सर यही साइड S2 है, S2 और S3, और S3 ही S1 है भाई साहब, ठीक है। तो ये S2, ये S3, S3 ही S1 है, कनेक्टेड है वो, ठीक है। तो ये S2 और S3 मैंने कनेक्ट कर दिए हैं यहाँ पे, तो सर ये S2 and S3 आपने देख लिया। अब नेक्स्ट S3 और S4 के बीच में देखना है, ठीक है। S3 और S4, सर S3 ही आपका S1 है और S4 ही आपका S2 है।
ठीक है, बात समझ में आई मैंने कैसे बोली यहाँ पर, एस थ्री एस टू है सब चेक करना, तो ये मैच कर गई। इसका आंसर तो सर थ्री सी निकल के आएगा, थ्री सी निकल के आएगा तो एस का होना चाहिए वन, एस का वन, तो दैट्स हाउ आप कह सकते हैं कि सर अब फाइनली पता चल गया कि ये ऑप्शन भी गलत है। C is the correct answer for this problem. ठीक है, तो जो बच्चों मैं आपको बता देता हूं कि ये क्वेश्चन जिन बच्चों को थोड़ा सा भी टफ लगा हो, टफ नहीं है क्वेश्चन यार, ऐसे स्टैंडर्ड क्वेश्चन आप करते ही हैं। ठीक है, तो इंपॉर्टेंट चीज, इसका आंसर सी था। क्लास ट्वेल्थ आप इलेक्ट्रोस्टैटिक पोटेंशियल एंड कैपेसिटेंस पढ़ते हैं तो कैपेसिटेंस से सवाल था। ठीक है, अगेन इस सवाल को भी जो है इजी कैटेगरी के अंदर ही कैटेगराइज करा जाएगा। Let's move to the next question. Next question बच्चों यहां पर देखते हैं कि क्या पूछा गया था यहां पे। So here is the next question in front of you. इस क्वेश्चन में बोला गया था that ray of light, light ray is incident on the surface of a sphere of refractive index n at an angle of incidence theta naught. Ray partially refracts into the sphere and angle of refraction is phi naught. Sphere पे लाइट गिरी है, theta naught is angle of incidence, phi naught is the angle of refraction, and then partially reflects from the back surface. Back surface से वापस रिफ्लेक्ट करेगी, ठीक है। Reflected ray then emerges out of the sphere after a partial refraction, ठीक है। Total angle of deviation of the emergent ray with the with respect to the incident ray is alpha, ठीक है। Match the quantities mentioned in list 1 with the values in the list 2 and choose the correct option, ठीक है। तीन ऑप्शन के अंदर मुझे एक चीज देखिए, अल्फा 180 180 180, एंगल ऑफ डेविएशन 180 बोला है, तो पहले ड्रॉ कर लेते हैं, देखते हैं कि किस तरह से एंगल ऑफ डेविएशन हम दिखा सकते हैं यहाँ पे। पहली चीज यार, ये आपका स्फेरिकल सरफेस, ये इसका सेंटर। लाइट रे कैसे आ रही है देखो भाई, लाइट ऐसे आई, ये एंगल थीटा नॉट, लाइट ऐसे रिफ्रैक्ट करी यहां पे फाई नॉट। अगर मैं इसे कनेक्ट करूंगा तो दोनों ही रेडियस है तो ये भी फाई नॉट हो जाएगा। फाई नॉट एंगल पे ही वापस इधर आएगी, रिफ्लेक्शन हुआ है। देन ये एंगल भी फाई नॉट हो जाएगा ज्योमेट्रिक कैलकुलेशन से, और लाइट रे जो है ऐसे जा रही थी और ऐसे बाहर आ जाएगी थीटा नॉट पे। अगर मैं तीनों सरफेस पे डेविएशन देखता हूं, कहता हूं कि ये फर्स्ट आपका जो है रिफ्रैक्शन, सेकंड यहां पर रिफ्लेक्शन, थर्ड आपका रिफ्रैक्शन। पहले सरफेस पे जो डेविएशन देख रहा हूं मैं वो होगा theta naught minus phi naught के बराबर। सेकंड सरफेस पे जो होगा वो two pi minus twice of phi naught के बराबर होगा। थर्ड सरफेस पे जो डेविएशन होगा, अगेन आप बोल सकते हैं सर यहां पर थोड़ा सा एक्सटेंड करके देखना, theta naught minus phi naught के बराबर आपका डेविएशन होगा। अगर मैं नेट डेविएशन की बात करता हूं यहां पर, तो डेल नेट की जो वैल्यू है it will be equals to two pi plus two theta naught. अच्छा सर ये टू पाई क्यों लिख रहे हो आप, पाई है ना ये तो 180 एंगल था ना, गड़बड़ हो गई, ठीक है सही कर लेते हैं।
Two theta naught minus four phi naught. Hopefully बात समझ में आ गई कि ये नेट डेविएशन यहां पर हमें पता चल गया है। नेट डेविएशन अब देखो यहां से चेक करो यार, ठीक है। इन्होंने बोला, अच्छा सर अभी तो स्नेल्स लॉ भी लगाना पड़ेगा आपको एंगल्स के अंदर रिलेशन निकालने के लिए, ये तो नेट डेविएशन आ गया है। चलिए स्नेल्स लॉ लगा लेते हैं। यहाँ पर पहले सरफेस पे स्नेल्स लॉ लगाते हैं, one into sine theta naught is equals to N into sine phi naught, ठीक है। चलिए ऑप्शंस पढ़ते हैं कि क्या दे रखा है। If n is equals to 2 and alpha is equals to 180, then all the possible values of theta naught will be, ठीक है। N को 2 लेना है और अल्फा को 180 लेना है। अगर अल्फा 180 डालता हूं यहां पर, if alpha is 180, तो ये दिख जा रहा है pi plus 2 theta naught minus 4 phi naught. इससे पता चला सर ये तभी पॉसिबल है जब theta naught is equals to 2 phi naught के बराबर हो। मींस फाई नॉट की वैल्यू, एंगल ऑफ रिफ्रैक्शन की value angle of incidence divide by 2 हो, ठीक है यार। अब क्या बोला इसने, ये वैल्यू है और the value of n is equals to 2, n की वैल्यू 2 लेनी है, तो देखो sine theta naught is equals to twice of sine phi naught की जगह लिख सकता हूं sine theta naught by 2। जब एक्सपेंड करोगे तो ये हो जाएगा twice sine theta naught by 2 cos theta naught by 2 is equals to twice sine theta naught by 2। पता चला सर इससे cos theta naught by 2 is equals to 1। Cos theta तो 1 ही तभी होता है जब theta naught by 2 is equals to 0 degree हो गया। पता चला थीटा नॉट जो है 0 डिग्री के बराबर है, तभी ये रिलेशन पॉसिबल है। तो भाई पहले का आंसर होना चाहिए 0, पी का 5, दो ऑप्शन खत्म हो जाते हैं, पी का 5, ठीक है। पी चेक कर लिया। क्यों देखो एन की वैल्यू रूट थ्री है एंड अल्फा की वैल्यू 180 है, ठीक है। तो दूसरे मार्कर से यहां पर कर देते हैं तुम्हारे यहां पर कंपैरिजन के लिए। एन की वैल्यू रूट थ्री है, अल्फा की वैल्यू 180, अल्फा 180, तो ये कैलकुलेशन सेम, एन की वैल्यू रूट थ्री डाल के दोबारा कैलकुलेशन कर लेते हैं। सर एन की वैल्यू रूट थ्री डाल के दोबारा कैलकुलेशन करके चेक करना भाई, आप बोल सकते हो sir sine theta naught is equals to root three sine theta naught by two, ठीक है, sine theta naught by 2। जब एक्सपेंड करेंगे तो बन जाएगा twice cos theta naught by 2, sine theta naught by 2 मैंने काट दिया है, ठीक है, अगर sine theta naught by two मैंने काटा है तो बेसिकली एक सॉल्यूशन ये भी है कि वो जीरो हो सकता है, तो भी आइडेंटिटी मैच कर सकती है, उसको बाद में यूज करेंगे, ठीक है। अच्छा यहां क्यों नहीं चेक किया कि जीरो वाला, क्योंकि जीरो तो आ ही गया ना आंसर, तो दोबारा जीरो क्यों चेक करना है, ठीक है। तो आपने बोला sir cos theta naught by two is equals to root three by two, theta naught by two is cos inverse root three by two will be equals to thirty degree, theta naught is equals to sixty degree and zero degree भी आंसर पॉसिबल है। कैसे, ये अभी मैंने आपको बोला सर, यहां पर एक और सॉल्यूशन निकला था जब इसको आपने sine theta naught by two को कैंसिल किया था ना, that sine theta naught by two can be zero also, ठीक है, साइन थीटा जीरो जीरो पे ही होता है, तो दो आंसर होने चाहिए यहां पर, sixty degree and zero degree, तो सिक्सटी और जीरो, सिक्सटी एंड जीरो, क्यू का टू, क्यू का टू, क्यू का टू, ऑप्शन ए आंसर आ चुका है, ऑप्शन ए आपका आंसर यहां पर आ चुका है। होपफुली आपको दिख गया होगा that A is the correct answer, this is wrong, ठीक है। तो यहां पर बच्चों सिक्सटींथ प्रॉब्लम का आंसर जो है आपका ऑप्शन ए बन जाता है, correct answer is A option. अगर बाकी ऑप्शंस अगर आप चेक करना चाहते हो तो कर लेते हैं। एन की वैल्यू रूट थ्री है एंड अल्फा वन एटी है, then all the possible values of phi naught will be same है। थीटा नॉट की जगह अगर फाई नॉट निकालोगे, भाई थीटा नॉट सिक्सटी एंड जीरो आया तो फाई तो उसका आधा है, थर्टी एंड जीरो मैच करना चाहिए, आर का वन, आर का वन मैच कर गया, ठीक है। लास्ट अगर एन रूट टू है and theta is equal to forty five है, then all the possible values of alpha will be. अच्छा यहां पर डेविएशन की कंडीशन ही नहीं लगाई, ठीक है, थीटा नॉट ही फोर्टी फाइव दे दिया है, ठीक है, और अल्फा की वैल्यूज पूछ ली है, बहुत ही बढ़िया। देखो भाई इसे कैसे कर सकते हैं, इसे आप बोलेंगे सर थीटा नॉट फोर्टी फाइव है तो one into sine forty five is equals to root two into sine phi naught, निकल के आया sine phi naught is equals to half, phi naught की वैल्यू थर्टी डिग्री, थीटा नॉट की वैल्यू फोर्टी फाइव डिग्री। अगर ये दोनों पता चल गए हैं तो इनके बेसिस पे अब आपको अल्फा निकालना है, तो आप क्या करो, चेक करो सर अगर ये 45 माइनस थर्टी करता तो ये 15 आता, 180 माइनस थर्टी करता, फाई नॉट कितना है भाई, इतना ही है ना, 180 माइनस थर्टी करता, नहीं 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 गलत बोल रहा हूं ना यार, फाई नॉट थर्टी है तो उसका डबल कितना हो जाएगा 60, 180 में से 60 माइनस करता तो ये 120 बनता, ये कितना बनता, अगेन 15 बनता, तो नेट डेविएशन की वैल्यू सर 150 आ जाती है। 150 मींस एस का 4 मैच कर गया बच्चों। सो दैट इज हाउ मैंने सारे ऑप्शंस चेक करके देखे एंड आपको पता चला that A is the correct answer for this one, ठीक है। ये जो है बच्चों अगेन बता देता हूं आपको, क्लास ट्वेल्थ का प्रॉब्लम है, geometrical optics. And हम इस प्रॉब्लम को जो है मॉडरेट कंसिडर इसलिए कर रहे हैं क्योंकि कभी कभार बच्चा जो है थोड़ा बहुत कैलकुलेशन में फंस जाता है, ठीक है, एनालिसिस में, बाकी तो कोई ज्यादा डिफिकल्ट प्रॉब्लम है नहीं। मॉडरेट टू इजी, अगर कोई सोचे कि सर इजी भी कह सकते हैं कि हाँ भाई मॉडरेट टू इजी आप इसे कंसिडर कर सकते हैं। Let's see the seventeenth last problem of the paper here. इसमें क्या बोला था, circuit shown in the figure contains an inductor L दे रखा है, कैपेसिटर सी नॉट दे रखा है, रेजिस्टर आर नॉट दे रखा है and an ideal battery. Circuit also contains two keys, K one यहां दे रखी है बच्चों, के टू यहां दे रखी है। Initially both the keys are open and there is no charge on the capacitor. At an instant key K one is closed. जैसे ही के वन क्लोज करोगे इस सर्किट में करंट फ्लो करेगा, ठीक है। T is equal to zero पे इंडक्टर ब्रोकन वायर की तरह बिहेव करता है, ठीक है। Key is closed and immediately after this current in R naught is found to be I one. तो इमीडिएटली मतलब T is equal to zero, T is equal to zero पे इंडक्टर जो होता है वो क्या होता है, ब्रोकन वायर। अगर ये ब्रोकन वायर है तो क्या करंट इसमें से फ्लो होगा? नहीं होगा। करंट फ्लो नहीं होगा तो I one की वैल्यू जीरो होगी। I one की वैल्यू जीरो होगी तो देखो कौन सा ऑप्शन मैच कर रहा है, I one zero, P का आंसर वन। अरे यार तीन ऑप्शन में दे रखा है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं तो P का जो है हो चुका है, वन आ चुका है। आगे देखो यार, आगे क्या बोला है, after a long time the current attains steady state value I two. T is equals to infinity पे इंडक्टर जो होता है वो स्ट्रेट वायर की तरह बिहेव करता है, ठीक है, स्ट्रेट वायर। तो उस वक्त करंट हो जाएगा twenty by five, that is equals to four ampere. Four ampere किसमें दे रखा है भाई, फोर एम्पियर। क्यू का थ्री, क्यू का थ्री, तो ये गलत हो जाता है, क्यू का थ्री यहां मैच कर गया। Value of omega naught in kilo radians is, अब ये ओमेगा नॉट क्या है देखते हैं। देयर आफ्टर, ठीक है, जब ये फुल्ली चार्ज हो जाता है T is equals to infinity पे, उसके बाद thereafter K two is closed, ये क्लोज करा एंड के वन को ओपन कर दिया। अब क्या होगा, एलसी ऑसिलेशंस होंगे। एलसी ऑसिलेशंस पढ़ा होगा तो कर पाएंगे। कैपेसिटेंस के अंदर जो है हम, सॉरी, जब हम आरएलसी सर्किट पढ़ते हैं ऑल्टरनेटिंग करंट में, वहां पर आप जो है जाके पढ़ते हैं, ठीक है। आगे देखो K two is close and simultaneously K one is open and the voltage across C naught oscillates with an amplitude V naught and angular frequency omega naught. Angular frequency आपसे पहुंचा है। आपको पता है जब भी ऑसिलेशंस, एलसी ऑसिलेशंस होते हैं, यहां पर ओमेगा नॉट की वैल्यू दी जाती है वन अपॉन रूट एलसी, ये पता होना चाहिए था। वन अपॉन रूट एलसी मैं निकालूंगा तो एल की वैल्यू 25 मिली हेनरी, इसको इससे मल्टीप्लाई करेंगे तो वो हुआ 250 into ten to power minus nine. जब पूरा सॉल्व करोगे तो ये बना सर ये ten to power minus eight, तो टेन टू पावर फोर ऊपर चला जाएगा एंड फाइव बन जाएगा, और इसे सॉल्व करोगे तो ten two into ten to power three, two into two kilo, kilo में आना चाहिए, ठीक है, किलो रेडियंस पर सेकेंड ही बोला है इसने, तो इसकी वैल्यू टू आएगी, आर का आंसर आना चाहिए टू। यार तो धोखा कर दिया इन्होंने, दोनों में टू दे रखा है, ठीक है, पर चलो सॉल्व करना तो सीखना था हमें, सॉल्व करना हम सीख गए यहाँ पे।
Q हो गया, R हो गया। Last value of V naught in volts is, V naught की वैल्यू निकालनी है, एम्पलीट्यूड V naught. अब ये कैसे निकलेगा, ठीक है, oscillates with amplitude V naught and angular frequency omega naught, ठीक है। अच्छा एम्पलीट्यूड है और किस चीज का, voltage across C naught oscillates with amplitude, amplitude V naught, ठीक है। वोल्टेज जो है Q is equals to C V, तो Q naught is equals to C V naught, ठीक है। अब जो वैल्यू है Q naught की कहां से लेके आऊंगा, आपको पता है ये चीज कि आपका जो चार्ज होता है वो चार्ज ऐसे दिया जाता है किसी भी इंस्टेंट पे, Q is equals to, यहां पर जो है LC ऑसिलेशंस की इक्वेशन याद करो, ठीक है, LC ऑसिलेशंस की जो इक्वेशन है उसी के बेसिस पे आप ये निकाल सकते हो। तो लास्ट वाला जो पार्ट है उसके अंदर आपको डायरेक्ट फॉरवर्ड LC ऑसिलेशंस की इक्वेशन के बारे में सोचना था। आप बोलेंगे सर यहां पर जो है Q naught की जो वैल्यू होती है आई नॉट बाय ओमेगा करके दी जाती है, और ये आई कहां से वैल्यू उसके बारे में बात कर लेता हूं। आपकी वैल्यू कुछ इस तरह से निकल के आती है इक्वेशन की, Q is equals to Q naught sine, और इसके अंदर जो है इक्वेशन होती है, आप इसे डिफरेंशिएट करते हो, ये ओमेगा टी प्लस फाइव ऐसे इक्वेशन बनती है। जब डिफरेंशिएट करते हो तो D Q by D T से आपका जो है करंट मिलता है आई नॉट, और ये ओमेगा बाहर आ जाता है, ठीक है, और ये कॉस में कन्वर्ट हो जाता है ओमेगा टी प्लस फाइव। तो I hope ये चीज़ समझ में आ रही होगी कि कैसे जो है ये कन्वर्जन वर्क करता है यहाँ पे। और हम कह देते हैं कि सर जो क्यू नॉट की जो वैल्यू है वो आई नॉट बाय ओमेगा इस तरह से इक्वेशन से आप निकालते हैं, भाई डिफरेंशिएट करने से ही आएगी ना, ठीक है। तो वन सेकेंड, यहां पर मुझे क्यू नॉट रखना था और यही चीज पूरी क्या होती है, आई नॉट होती है, ठीक है। I hope ये चीज आप समझ पा रहे होंगे। तो इसकी हेल्प से जो है मैं कह देता हूं सर क्यू नॉट की जो वैल्यू होती है वो होती है आई नॉट बाय ओमेगा के बराबर, ठीक है। अब जरा आई नॉट और ओमेगा की वैल्यू आपको पता ही है, देख लीजिए। आई नॉट इसके अंदर जो करंट है, maximum value of current 4 आ चुकी थी ना कहीं, हाँ जी 4 आ चुकी थी हमारी, कि maximum value of the current जो है 4 है, आई टू एम्पियर, क्यू का 3 आ चुका था, क्यू का 3 आ चुका था। तो यहां पर देखो मैंने बोला कि सर चार्ज की वैल्यू निकालो, 4 डिवाइड बाय ओमेगा कितना था, 2 into ten to power three, इससे आया 2 into ten to power minus three. अब मैं बोल सकता हूं sir V naught is equals to Q naught by C, 2 into ten to power minus three divide by C की वैल्यू कितनी है 10 माइक्रोफैराड, 10 into ten to power minus six, ये हो जाएगा माइनस फाइव, ऊपर जाएगा तो प्लस फाइव, टू हंड्रेड मेरा आंसर निकल के आ रहा है यहां पर, ठीक है। क्या मैंने कुछ गड़बड़ तो नहीं किया? ठीक है, 5 और 4 सही लग रहा है यार, ठीक है। तो इसका आंसर ए होना चाहिए बच्चों, that is how this problem is done. तो ए इसका करेक्ट आंसर निकल के आ जाता है, दिस इज द आंसर। तो एलसी ऑसिलेशंस का आपको यूज यहां पर समझना था।
200। तो option A is the correct, C is the wrong. मैं बता देता हूं भाई इसके बारे में थोड़ा सा कि ये जो है क्लास ट्वेल्थ, क्लास ट्वेल्थ के अंदर जब आप ऑल्टरनेटिंग करंट पढ़ रहे होते हैं वहां पर ये चीज होती है। क्लास ट्वेल्थ ऑल्टरनेटिंग करंट, पहले दो पार्ट तो बहुत इजी हैं, उसके बाद वाले भी कोई बहुत ज्यादा डिफिकल्ट नहीं है, तो इसे मॉडरेट से इजी कैटेगरी के अंदर जो है आप कैटेगराइज कर सकते हैं, क्वेश्चन हार्ड नहीं है। ओवरऑल जो पेपर का एनालिसिस आपका रहा है, तो that's all about the paper 1 of JEE Advanced 2024। मैंने फिजिक्स की पूरी बात करी आपके लिए जो है जेईई एडवांस का जो है 2024 का पेपर 2 जो हुआ है उसके सॉल्यूशंस भी लेके हम आएंगे। ओवरऑल जो पेपर था फिजिक्स का, पेपर 1 जो था रिलेटिवली इजियर या मॉडरेट साइड था, एक या दो क्वेश्चन ही थोड़े टफर साइड देखने को मिले। होपफुली आप लोग को जो है सॉल्यूशन से फायदा हुआ होगा, ठीक है। कोई भी अगर आपकी क्वेरीज है या फिर, uh, we are like eagerly interested to know कि आपका टोटल क्या रहा, तो इस पेपर के अंदर क्या आपका टोटल रहा, फिजिक्स के अंदर, केमिस्ट्री के अंदर, मैथ्स के अंदर, या टोटल दोनों पेपरों में मिला के, ठीक है, तो जरूर इस वीडियो के नीचे हमें कमेंट करके जरूर बताइएगा उस चीज के बारे में। और any other thing you can again discuss with me, I am always there to help you guys. Thank you, thank you guys.